Hello Radhe Radhe my YouTube family, welcome back to my new vlog. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब लोग ठीक होंगे, बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज डे है ट्यूसडे और अभी टाइम हो रहा है शाम के करीबन चार बज रहे हैं और शाम चार बजे से आज अपने व्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ। मैंने आज शाम को लगा रखी है मशीन, कपड़े धुल रहे हैं खूब सारे और इधर बुलबुल हो गई है तैयार, गुड्डू ने उसको तैयार कर दिया है, वो जा रही है अपनी फ्रेंड की बर्थडे पार्टी में। कपड़े सुखा दिए हैं आज छत पे, एक दो घंटे में सूख जाएंगे क्योंकि कपड़े खूब सारे थे और छत पे हव, अच्छी हवा लगती है तो कपड़े आसानी से सूख जाएंगे। तो मैं जो है एक दो घंटे बाद उतार लूँगी, मतलब रात को कपड़े बाहर नहीं छोड़ूंगी। और इधर जो है मैंने बना दिया था गुड्डू के लिए फेस पैक। यही है कि बेटी घर आई हुई है तो थोड़ी सी स्किन केयर कर दूँ, उसकी हेयर केयर कर दूँ जब तक दो चार दिन मेरे पास है। और पतिदेव लेकर आए हैं उसके लिए पानी पूरी <laughs> क्योंकि वही है कि घर आई है तो उसकी सारी फरमाइशें पूरी की जा रही है। उसका आज पानी पूरी खाने का बड़ा मन था तो पानी पूरी ले आए हैं। वो वाटर पार्क गई थी उस दिन भी उसका खाने का मन था, पर वहाँ पे जो है इतनी अच्छी कुछ हमें दिखी नहीं पानी पूरी और उस, आ, कुछ थक भी गए थे तो मन नहीं था, तो आज जो है ले आए हैं। संडे को हम वाटर पार्क गए थे, मंडे को मैंने कुछ भी शूट नहीं किया था क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी। जो स्पेशल थाली मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ ना, वो भी नहीं कर पाई। तो ट्यूसडे को शाम से मैंने व्लॉग स्टार्ट किया है और अभी आपको नेक्स्ट डे मिल रही हूँ मैं वेडनेसडे को लंच के टाइम। हाँ जी, तो ये जो व्लॉग है वो दो दिन का <laughs> मिक्स व्लॉग है। तो यहाँ पे मैं वेडनेसडे को आपको मिल रही हूँ दिन में और यहाँ पे चल रही है लंच की तैयारी। और आज का लंच बन रहा है बेटी की फरमाइश पे, गुड्डू की फरमाइश पे। उसने कहा था कि मुझे खाने हैं दही भल्ले और मेथी की लौंजी। तो जी मेथी मैंने भिगो दी थी तीन चार घंटे पहले ही सुबह में, और यहाँ पे उड़द की दाल भी मैंने तीन चार घंटे के लिए भिगो के छोड़ दी थी। पर इनकी तैयारी करने से पहले ये कुछ बर्तन रखे थे तो उनको लगा देते हैं जगह पे और उसके बाद बनाएंगे आज का स्पेशल लंच, बेटी की फरमाइश। दही भल्ले बनाने के लिए उड़द की दाल तीन चार घंटे पहले मैंने भिगो दी थी और अभी अच्छे से भीग गई है तो मैंने उसके तीन चार पानी निकाल दिए हैं क्योंकि उड़द की दाल में बहुत ज़्यादा डस्ट रहता है तो अच्छे से उसको वॉश करना पड़ता है। तो तीन चार पानी मैंने निकाल के उसको वॉश करके छोड़ दिया है और मेथी को जो है मैंने दो सीटी लगा ली है कुकर में और दो सीटी लगाने के बाद जो है अब इसको भी अच्छे से वॉश कर लेना है।
इस तरह से। हाथ टच नहीं करना है इसको वॉश करते टाइम, इसको भी तीन चार बार पानी डाल के वॉश कर लेना है अच्छे से, इसका कड़वापन जो है निकल जाता है, ठीक है। और इधर अब मेथी को लौंजी बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल ले लिया है और उसमें मैंने डाल दिया है जीरा और सारे खड़े मसाले। खड़े मसाले में तेज पत्ता, साबुत लाल मिर्च, लौंग, हरी इलायची और अगर आपके पास बड़ी इलायची है तो वो भी आप ऐड कर सकते हो। ये सारी चीज़ें डाल दी है और फिर जो उबाली हुई मेथी है वो डाल दी है और उसके बाद इसको तेल में अच्छे से भून लेंगे। थोड़े से इसमें डाल देंगे हींग और ये सब डालने के बाद भून लेंगे। और फिर मैंने थोड़ी सी इसमें डाल दी है किशमिश और काजू। काजू मैंने पहले ही फ्राई कर लिए थे, किशमिश मैंने बाद में ऐड करी है। और उसके बाद मैंने इसमें डाल दी है छुआरी, छुआरी बोलते हैं हमारे यहाँ तो, तो उनको भी मैंने भिगो दिया था सुबह में तीन चार घंटे के लिए, छुआरी को भी, उसको भी कट करके डाल दिया। उसका मेथी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो ये बिल्कुल हलवाई स्टाइल मेथी की लौंजी बनके तैयार हो रही है। फिर जब सारे बेसिक मसाले डालने के बाद मेथी को थोड़ा सा भून लेना है तेल में और फिर डाल देना है इसमें चीनी। और जब चीनी का पानी हो जाए, मतलब चीनी के साथ जो है मेथी थोड़ी सी पक जाए, तब उसके बाद इसमें डाल देना है थोड़ा सा गर्म पानी। हाँ जी, और अब इसको पका लेना है थोड़ी देर। तो ये जो मेथी की लौंजी बनती है बिल्कुल जो शादियों में बनती है ना, जो हलवाई बनाते हैं, वैसी टेस्ट वाली बनती है। और गुड्डू को ये बहुत ज़्यादा पसंद है, तो आज ये उसी की फरमाइश पे बन रही है। और ये मेथी की लौंजी वैसे तो मैं बहुत बार शेयर कर चुकी हूँ क्योंकि मेरे घर में बहुत पसंद है, पतिदेव को भी और गुड्डू को भी, पर बुलबुल नहीं खाती है <laughs> तो उसके लिए देखूँगी क्या बनाऊँगी। खैर वो खा लेगी, चटनी वगैरह रखी है, दही भल्ले खा लेगी वो। और मेथी की लौंजी को जो है मैंने पकने के लिए छोड़ दिया है और लास्ट में थोड़ा सा अमचूर डाल देना है, ठीक है। एक बड़ी चम्मच मैंने अमचूर डाल दिया है। तो ये जो खट्टी मीठी लौंजी बनती है ये तीन चार दिन तक ख़राब नहीं होती। और ये जो मैंने मेथी की लौंजी की रेसिपी आपको बताई है ना, हलवाई इसी तरह की मेथी की लौंजी बनाते हैं शादियों में, तो आप इस तरह से ज़रूर बनाइएगा, आपके घर वालों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। और यहाँ पे जी उड़द की दाल को मैंने थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के मिक्सी में अच्छे से पीस लिया है। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाल के पीसना है, वरना दही भल्ले आपके बनेंगे ही नहीं, ठीक है। तो पीस के मैंने उड़द की दाल को छोड़ दिया है और पानी बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा डाला था, बस इस चीज़ का ध्यान रखना होता है। और इधर मैं लगा रही हूँ साथ ही साथ आटा भी। और मेथी की लौंजी ना थोड़ी सी ठंडी अच्छी लगती है, गर्मा गर्म अच्छी नहीं लगती। तो सबसे पहले मैंने मेथी की लौंजी बना दी है ताकि जब तक खाना सब लोग खाएंगे तब तक मेथी की लौंजी जो है और ठंडी हो जाएगी। और यहाँ पे मैं साथ में बना रही हूँ ये इमली की सौंठ, इमली की चटनी बना के रख रही हूँ, जो मैं हमेशा अपने फ्रिज में बना के रखती हूँ। तो मैंने जो है इमली भिगो के छोड़ दी थी सुबह में गर्म पानी में, एक घंटे में भीग जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लेती इमली भीगने में। पहले मैं रात को भिगोया करती थी जब इमली की चटनी बनानी होती थी, पर फिर <laughs> अभी ये आइडिया लगाती हूँ कि गर्म पानी में भिगो देती हूँ तो फटाफट जो है भीग जाती है। तो बस ये इमली की चट जो इमली थी उसको मैंने भिगो दिया, उसका मैंने पल्प अलग कर लिया है और अब इसको मैंने चढ़ा दिया है गैस पे पकने के लिए। दो मैंने गुड़ डाले हैं इसके अंदर, तो मैं गुड़ डाल के बनाती हूँ, गुड़ से अच्छा टेस्ट आता है। पहले मैं चीनी डालती थी पर अभी मैंने गुड़ डालना शुरू कर दिया क्योंकि इससे कलर भी बहुत अच्छा आता है, टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है।
और फिर उसके अंदर मैंने डाल दिया है थोड़ा सा काला नमक, थोड़ी सी पिसी हुई काली मिर्च थोड़ी सी मैंने डाल दी है इसमें, और पिसा हुआ भुना हुआ जीरा डाल दिया है। थोड़ा सा मैं इसमें डालूँगी गरम मसाला और ये सारी चीज़ें ऐड कर दी है। और अगर आपके पास सौंठ का पाउडर हो तो वो भी आप डाल सकते हो, मेरे पास अभी नहीं है तो मैंने नहीं डाला है, ठीक है। और इधर मैंने थोड़ा सा कटोरी में तेल गरम कर लिया है, उसमें मैंने जीरा डाल दिया है और दो लौंग डाल दिए थे और उसका मैंने लगा दिया है चटनी में छोका। और थोड़ी सी लास्ट में इसमें जाएगी हींग। और जी बस अब इस चटनी को पकने के लिए छोड़ देंगे और करीबन दस मिनट लगेंगे इस चटनी को पकने में। और ये चटनी भी आप बना कर रख सकते हो, काफ़ी दिन तक ख़राब नहीं होती। मैं तो खूब सारी जब बनानी होती है बना के रख लेती हूँ, फिर जब भी कोई चाट पकौड़ा घर में बनाना हो तो चटनी जो है फ्रिज में से निकालो और आप काम में ले सकते हो। और जी यहाँ पे तेल मैंने चढ़ा दिया है कढ़ाई पे, और यहाँ पे ये जो मैंने उड़द की दाल पीसी थी उसमें मैंने थोड़ा सा डाल दिया है नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग आप कम ज़्यादा कर सकते हो। थोड़ा सा मैंने इसमें चुटकी भर डाला है बेकिंग पाउडर, इससे जो दही भल्ले है ना वो आपके बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे। और जो आपको ये उड़द की दाल को जो फेंटने की जो मेहनत है ना वो नहीं करनी पड़ेगी, वरना सब लोग कहते हैं कि उड़द की दाल के भल्ले अगर आपको सॉफ्ट बनाने तो आपको बहुत देर तक मेहनत करनी पड़ती है, अपने हाथ से इसको जो है ना फेंटना पड़ता है काफ़ी देर तक, तब दही भल्ले सॉफ्ट बनते हैं। तो आप थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल दो इसमें, तो आपको वो वाली मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, आपके जो दही भल्ले हैं वो सॉफ्ट ही बनेंगे। और अब जी बस इनको तेज़ आँच पे मैंने जो है डाल दिया, फिर बीच में थोड़ा सा स्लो कर लेना है आँच को, इस तरह से इनको पका लेना है। तो जी यहाँ पे दही भल्ले पक रहे हैं, साथ ही बन रही है इमली की चटनी। बुलबुल आ गई है स्कूल से, और पहले स्कूल से आते ही है ना मेरे पास रसोई में खड़ी होती थी और मुझे स्कूल की सारी बातें बता देती थी, पर अब गुड्डू आ गई है तो इसे <laughs> मेरी याद नहीं आ रही है, अब ये गुड्डू को बता रही है अपने स्कूल की सारी बातें। और जब तक स्कूल से आते ही अपना पेट खाली नहीं कर लेती ना, उसे चैन नहीं मिलता है, इसे कोई ना कोई चाहिए अपनी बातें बताने के लिए। तो जी यहाँ पे वो दोनों अपनी बातें कर रही है और मेरे दही भल्ले जो है फटाफट फटाफट जो है बन के तैयार हो रहे हैं। और ये देखो दाल को जो है मैंने ज़्यादा पानी नहीं डाला था ना, तो दही भल्ले की शेप बिल्कुल बढ़िया आ रही है, वरना अगर बहुत ज़्यादा पानी डाल के आप पीस लोगे तो ये दही भल्ले जो है ना बिल्कुल राउंड शेप में नहीं बनेंगे, ये टेढ़े मेढ़े हो जाएंगे। तो बस इसी चीज़ का ख्याल रखना होता है, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बिल्कुल बारीक जो है दाल को पीसना होता है, ठीक है। और यहाँ पे चटनी भी ऑलमोस्ट बन के तैयार हो गई है। अब ये ठंडी होगी तब और गाढ़ी हो जाएगी, तो इसको और ज़्यादा नहीं पकाएंगे। चटनी को मैंने बंद कर दिया है और दही भल्ले भी बिल्कुल बन के तैयार हो गए हैं। तो अब ये गर्मा गर्म ही जो है मुझे अभी इसी वक्त मुझे दही भल्ले बनाने हैं। तो अभी जो बड़े हैं वो गर्म ही है, तो इन्हीं बड़ों में जो है मैं बिल्कुल नॉर्मल टेम्परेचर वाला जो है पानी ऐड कर दूंगी। और अगर आप थोड़ी देर बाद बना रहे हो तो इनको आप गर्म पानी में डाल दो, पर अभी जो है भल्ले गर्म है तो मैंने इनमें नॉर्मल ही पानी डाल दिया है। ये दस मिनट में जो है पानी को सोक कर लेंगे, बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएंगे पानी के अंदर ही।
और दही हमारा जो है फ्रीज़र में पहले से ही रखा हुआ है, बिल्कुल चिल्ड मैंने करके दही को रख दिया है। तो बस दही को फेंट लूँगी और ये दही भल्ले बढ़िया से घर पे बन के तैयार हो जाएंगे, जो बेटी को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो साथ ही साथ मैंने आटा भी लगा लिया था, सारे काम एक साथ ही चल रहे हैं, रोटी भी बन रही है साथ साथ और साथ साथ जो है दही भल्ले भी बन रहे हैं। पिछली बार जब गुड्डू आई थी ना तो वो बीमार थी, तो मैं उसकी पसंद का कुछ भी उसको बनाकर नहीं खिला पाई थी। मेरे मन में ही रह गया था कि मैं बेटी को ये खिलाती ये खिलाती, पर इस बार मैं कोई कसर नहीं छोड़ूंगी, मैं सब कुछ जो है उसकी पसंद का बनाकर उसको खिलाऊंगी। मंडे को भी मैंने बनाई थी स्पेशल थाली, मैंने सूजी का हलवा बनाया था, जो जो बेटी ने बोला था उसकी फरमाइश थी, तो सूजी का हलवा बनाया था, आलू की सब्ज़ी पूरी बनाई थी, वो मैंने भगवान जी को भी भोग लगा दिया था। पर उस दिन मैंने वीडियो शूट नहीं किया था क्योंकि मैंने कहा ना मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी, तो मेरा मन नहीं था कुछ भी शूट करने का, और वैसे भी वीडियो शूट करके काम करते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है। तो जी यहाँ पर आज तो जो है सबको बड़ा मज़ा आ गया क्योंकि मेथी की लौंजी भी पतिदेव को, गुड्डू को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो सबका खाना वाना हो गया है और मैं सुखाने लगी हूँ फिर से कपड़े। आज भी मैंने मशीन लगाई थी, आज धुले हैं गुड्डू के कपड़े। गुड्डू खूब सारे अपने कपड़े लेकर आई थी धोने के, तो सूटकेस भर के कपड़े लेकर आई थी, तो आज उसके कपड़े मैंने वॉश कर दिए क्योंकि फिर त्यौहार है, राखी है, तो फिर मुझे टाइम नहीं मिलेगा, तो मैंने आज ही जो है उसके कपड़े सारे वॉश कर दिए। और उसके बाद मैंने सारा किचन भी समेट लिया, कुछ फ्रूट आए हुए थे वो भी मैंने धो के रख दिए हैं। तो आज मेरा सारा काम जो है अभी ख़त्म हो गया है। अभी टाइम हो रहा है शाम के करीबन पाँच बज रहे हैं और उसके बाद मैं हो गई थी तैयार और मैं जा रही हूँ अब गुड्डू की हेयर कट करवाने के लिए और शाम को मुझे लगवानी है मेहंदी भी। त्यौहार है तो बस यही इसी तरह से चल रहा है, कभी कुछ भागम भाग, कभी इधर कभी उधर, तो बस यही कुछ चल रहा है। तो यहाँ पे हम आ गए हैं पार्लर में और गुड्डू के हेयर जो है वो शॉर्ट करवा रहे हैं, छोटे करवा रहे हैं। क्यों करवा रहे हैं? क्योंकि गुड्डू की ही ये डिमांड है कि उसके हेयर छोटे करवा दो। वहाँ पे बाल धुलते नहीं हैं, वहाँ पे बालों की केयर होती नहीं है और वहाँ पे जो है ना पानी बहुत गंदा है हॉस्टल का। खैर गुड्डू की जो हेयर कट है वो कुछ इस तरह की हुई है, ऐसी लग रही है हेयर कट होने के बाद गुड्डू अच्छी लग रही है, मुझे तो अच्छी लगी। तो वहाँ पे जैसे मैं बता रही हूँ, वहाँ पे क्या बोरवेल का पानी है, तो उससे जो है बाल धोती हैं लड़कियाँ, तो बहुत ज़्यादा बाल झड़ते हैं। गुड्डू के बाल बहुत ज़्यादा रूखे बेजान से और इतने गंदे बाल हो गए हैं वहाँ से वहाँ। तो फिर इसने हेयर कट करवा लिया कि छोटे बाल होंगे तो अच्छे से केयर हो जाएगी, ऑयलिंग वगैरह मैं अच्छे से कर लूँगी। और यहाँ पे जैसे ही मैं घर आई तो मेरी ननद के बेटे आ गए थे, तो उनको जो है मैंने दही भल्ले जो मैंने बनाए थे ना वो मैंने उनको खिलाए और उनको बहुत ज़्यादा पसंद आए। वीडियो मैंने शूट नहीं किया क्योंकि वही है, देखो सबको शर्म आती है, सब लोग वीडियो में नहीं आना चाहते हैं, तो वो थोड़ा शर्मा रहे थे, तो फिर मैंने वीडियो शूट नहीं किया था। और यहाँ पे लग रही है मेहंदी, रक्षाबंधन की मेहंदी, जो कि लगा रही है गुड्डू और बुलबुल की दीदी। हाँ जी, मेरे जेठ जी की बेटी आई हुई है और उनको बहुत अच्छी मेहंदी लगवानी, लगानी आती है। बुलबुल ने जब सिंधारे थे ना, तब भी उन्हीं से मेहंदी लगवाई थी। तब तो वो घर जाके लगवा के आई थी, आज वो घर पे ही आ गई है क्योंकि आज हम सबको मेहंदी लगवानी है। बुलबुल ने सबसे पहले लगवाई है और सबसे ज़्यादा मेहंदी लगवाई है और इधर गुड्डू ने <laughs> लगवाई है ये थोड़ी सी मेहंदी, क्योंकि इसको ज़्यादा कोई मेहंदी का शौक़ है नहीं, पर मैंने कहा कि नहीं त्यौहार है, थोड़ी सी लगवा ले, तो इसने भी मेहंदी लगवा ली है। और अब मेरी बारी है, अब मैं लगाऊंगी मेहंदी। खाना जो दिन में हमने बनाया था वही रखा है, तो कुछ खाने का काम था नहीं, मैंने मेहंदी लगवा ली है। और ये देखिए जी दही भल्ले की प्लेट, मैंने आप लोगों को नज़दीक से नहीं दिखाए थे, तो अभी आप लोग देख लीजिए। और गुड्डू के तो मज़े हो गए हैं, तो फिर ये दही भल्ले टेस्ट करके बता रही है कि बहुत टेस्टी बने हैं। तो जी इसी के साथ करूँगी इस ब्लॉग को यहीं पे एंड। अगर आज की रेसिपीज़ पसंद आई हो, ब्लॉग पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। फिर मिलूंगी एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, राधे राधे जी।